हेलो भाई, welcome back to my channel. तो भाई आज अपन बात करने वाले हैं, आपको पता है FRONX के DELTA PLUS वेरिएंट में सेवन इंचज़ का डिस्प्ले मिलता है, ठीक है। तो आज अपन इसी की बात करने वाले हैं कि इसमें क्या क्या फीचर्स वगैरह मिलते हैं। बेसिकली मैंने सारे वीडियोस बना रखे लेकिन अभी तक इसका शायद मैंने कोई वीडियो नहीं बनाया, तो मैं वो बना देता हूँ बेसिकली। तो भाई इस वीडियो को चलो भाई शुरू करते हैं। और भाई वीडियो को शुरू करने से पहले सभी भाइयों को हैप्पी दिवाली। तो चलो भाई अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो भाई अपन को ऐसा कुछ सेवन इंचेज का डिस्प्ले मिलता है इसके अंदर। तो भाई इसके अंदर देखो अपन कर क्या सकते हैं बेसिकली। यहाँ पे अगर आप पेयर्ड डिवाइस पे जाते हो, ठीक है, यहाँ पे आप अपना ब्लूटूथ वगैरह जो भी है वो कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है, ब्लूटूथ एंड्रॉयड ऑटो वो सब कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे फेवरेट्स में आप कुछ भी अपना सेलेक्ट कर सकते हो कि आपको क्या क्या चाहिए डिस्प्ले के ऊपर बेसिकली। इसमें बेसिकली आपकी जो होम स्क्रीन है ना भाई, इसके ऊपर आपको क्या क्या चीज़ें चाहिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे मैं इसको अभी माई इमेजेस पे सिलेक्ट कर देता हूँ एंड डन कर देता हूँ। अभी आप देख लो यहाँ पे ये फेवरेट पे ये माई इमेज आ गया। अभी मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये सारे वॉलपेपर्स वगैरह जो भी है सब आ जाएंगे, ठीक है भाई। तो ये इसका कुछ पहला है, इसको मैं वापस से वो कर देता हूँ भाई। फिर उसके बाद अपन को यहाँ पे कुछ ऐसा माइलेज वाइलेज दिखता है जिसके अंदर यहाँ पे अपनी एवरेज स्पीड, फ्यूल इकोनॉमी दिखाता है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको फ्यूल इकोनॉमी भी दिखा देगा, ठीक है भाई। और अगर आप हिस्ट्री पे जाते हो तो आपको दिखा देगा आपकी ट्रिप पाँच पे इतना एवरेज मिला है, चार पे इतना मिला है। इस हिसाब से आपको कुछ भाई ये माइलेज का अंदाज़ा भी यहाँ से मिल जाता है। फिर भाई अगर अपन यहाँ पे चलते हैं ना, तो यहाँ पे अपन को मिल जाता है डोर अनलॉक, जिसमें अगर आप ऑल पे कर दोगे तो जब आप गाड़ी को अनलॉक करते हो तो बेसिकली अगर डोर ड्राइवर डोर पे रहता है तो एक बार दबाने पे सिर्फ ड्राइवर डोर खुलेगा, दो बार दबाने पे सच सारे दरवाजे खुलते हैं। लेकिन अगर आप ऑल डोर पे कर देते हो भाई इसको, तो आपका क्या होगा, आप एक बार अनलॉक करोगे तो आपके सारे दरवाजे इसमें खुल जाते हैं। तो मैं तो इसको ड्राइवर डोर पे रखता हूँ क्योंकि मुझे अकेला ही चलना होता है बेसिकली। तो ये होगा। फिर ये है AC mode while idling start stop. तो भाई इसका मैंने पूरा एक वीडियो बना रखा है और मैं आपको प्रैक्टिकल वीडियो भी अगर आप चाहते हो मैं इसका बनाऊँ तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं इसका पूरा प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा ये एक वर्क कैसे करता है बेसिकली। वैसे मैंने इसका एक वीडियो बना रखा है कि ये बेसिकली एसी कूलिंग नहीं बढ़ाता, ये आइडल स्टार्ट स्टॉप से है भाई। और फिर आता है ये लेन चेंज विंकर। अब बेसिकली भाई ये काम क्या करता है, अगर आप देखो इसको बंद कर देता हूँ मैं एक बार, ठीक है। तो अभी जैसे अपन इंडिकेटर देते हैं, जैसे अपन लेन चेंज करते हैं तो अपन इसको थोड़ा सा दबाते हैं ना, अभी देखो ये सिर्फ जब तक पकड़े रखूँगा तब तक काम कर रहा है, छोड़ने पे ये नहीं कर रहा, ठीक है। बट वहीं पे अगर मैं इसको ऑन कर देता हूँ अभी, ठीक है, अभी ऑन करने के बाद अब मैं जब भी इंडिकेटर दूंगा ना, थोड़ा सा दबाऊंगा तो ये तीन या चार सेकंड के लिए जब अपन लेन चेंज करते हैं उस टाइम पे बड़ा काम आता है, दबाने पे ये अपना इंडिकेटर इस तरीके से चला देता है। तो भाई ये डिफ़ॉल्ट ऑन ही आता है, इसको ऑफ ना करो तो ही सही है। फिर यहाँ पे भाई व्हीकल अलर्ट्स के बारे में कुछ बताता रहता है कि इस हिसाब से अलर्ट्स हैं गाड़ी के अंदर, देख लो डोर ओपन, पार्किंग ब्रेक, इस हिसाब से ये वार्निंग्स वगैरह भी आती रहती है। चेक इंजन की है, ये सारा एयर बैग की है। तो ये सब अभी अपनी गाड़ी में कुछ है नहीं, ये कुछ यहाँ के फीचर है। फिर भाई यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आ जाते हैं अपन व्हीकल इन्फो सेटिंग पे। फिर यहाँ पे है अलर्ट्स नोटिफिकेशन। बेसिकली भाई जब भी अपन गाड़ी चलाते हैं, ठीक है, जैसे मान लो आपका दरवाज़ा खुला रहता है तो इसके अंदर आपको एक नोटिफिकेशन आ जाता होगा, डोर ओपन वगैरह एंड जैसे सीट बेल्ट लगा होता है सीट बेल्ट का, तो भाई ये वही नोटिफिकेशन का अगर आप इसको बंद कर दोगे, ठीक है, तो ये भी बंद हो जाएगा। यहाँ से आप अलर्ट्स को बंद चालू कर सकते हो बेसिकली। जैसे मेरा व्हीकल वार्निंग ऑन है, डोर ओपन ऑन है, पार्किंग ब्रेक का ऑन है, सीट बेल्ट का ऑन है, ये लो फ्यूल का ऑफ था, ये मैं ऑन कर लेता हूँ। आईसी रोड का भी आप ऑन रख सकते हो, अगर आईसी रोड पे अगर आपकी गाड़ी होगी तो वो बताती रहेगी कि भाई आपकी गाड़ी आईसी रोड पे है, इस तरीके से ये वार्निंग्स वगैरह देती है। इसका भी मैंने एक प्रॉपर डेफ अलग से वीडियो बना रखा है कि कौन से अलर्ट्स किस तरीके से काम करते हैं, आप जाके वो भी भाई देख सकते हो। तो भाई ये तो हो गया कुछ यहाँ का। अभी अपन जाते हैं सेटिंग्स में इसकी, ठीक है। तो सेटिंग में भाई सबसे पहला डिस्प्ले, तो यहाँ पे आपको पता ही है ऑटो पे कर दोगे तो ऑटो पे आप जब भी हेडलाइट्स वगैरह ऑन वॉन करोगे उसी हिसाब से ये काम करता है। हेडलाइट्स ऑन करोगे तो ये खुद को डिम कर देगा, ऑफ करोगे तो ये अपनी ब्राइटनेस को बढ़ा देगा। जैसे मैं अभी हेडलाइट्स को ऑन करता हूँ, ठीक है, तो भाई देखो ये डिम हो गया, ठीक है। अभी मैं हेडलाइट्स ऑन करता हूँ, ऑफ करता हूँ सॉरी, तो भाई इसकी देखो ब्राइटनेस बढ़ गई, ठीक है। ये ऑटो पे अगर मैं इसको डे में कर देता हूँ, ठीक है, अभी इसकी ब्राइटनेस फुल ही रहेगी। जैसे मैं इसको एक बार बैक कर दूँ इसको, ठीक है, अभी मैं हेडलाइट्स ऑन करता हूँ तो ये देखो यहाँ की ब्राइटनेस तो डिम हुई है लेकिन यहाँ की नहीं हुई। ये देखो मैं अभी ऑफ करता हूँ तो भी उतनी है, और नाइट में कर दोगे तो इसकी ब्राइटनेस डिम ही रहेगी। तो इस तरीके से भाई ये कुछ काम करता है। ये भाई ये डिस्प्ले की ब्राइटनेस वगैरह का आप कम ज़्यादा कर सकते हो, ये कॉन्ट्रास्ट का है, इसको आप बढ़ा ज़्यादा कम सकते हो। ये वॉलपेपर मोड है बेसिकली। ये क्लॉक, जब ये क्लॉक टाइप है ना, ये है मतलब जैसे एनालॉग पे कर देता हूँ मैं, फिर अगर अपन ये पावर वाला बटन दबाते हैं तो देखो यहाँ पे एनालॉग ये आने लग गई। एंड इफ़ मैं यहाँ पे जाके एक बार अगर यहाँ पे जाके मैं इसको ऑफ कर देता हूँ, देन फिर इस पावर बटन को दबाता हूँ, यहाँ पे कोई डिस्प वो नहीं आती क्लॉक वगैरह। और अगर मैं यहाँ पे जाके फिर से ये भाई वॉलपेपर का यहाँ से अगर बंद कर दोगे तो फिर वॉलपेपर नहीं आएगा। यहाँ से आप अपने वॉलपेपर सेलेक्ट कर सकते हो, जैसे मैंने ये वाला कर रखा है, आप इस पर क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे सारे एच डी क्वालिटी के वॉलपेपर्स हैं, सेट पे दबाओगे सेट हो जाएगा भाई, ठीक है भाई। तो ये हो गया कुछ यहाँ के वो डिस्प्ले की सेटिंग। ये भाई कोई डेट एंड टाइम का ये लैंग्वेज वगैरह आप सेलेक्ट कर सकते हो। लॉक कीपैड वाइल ड्राइविंग, ये मतलब अगर आप ड्राइव करते हो तो जो भी कीबोर्ड वगैरह, जैसे आप मैप वगैरह लगा रहे हो एंड्रॉइड ऑटो में, तो वो अगर आप हैंड ब्रेक खींचोगे इसको ऑन, ये ऑन रहेगा, तभी आप टाइप करके सर्च कर सकते हो, अदरवाइज आपको वॉइस असिस्टेंट से ही सर्च करना पड़ेगा। अगर आप रोक के हैंड ब्रेक खींच देते हो फिर आप टाइप कर सकते हो, तो ये उसके लिए है। Scroll through steering wheel control, मतलब अगर ये जो कंट्रोल है ना इसके द्वारा भी आप स्क्रॉल कर सकते हो, ये ऑन रहता है तो ठीक है भाई। ये कुछ ये वाला भाई, मतलब जैसे आप गाड़ी को रिवर्स करते हो, आपकी गाड़ी में गाने बज रहे हैं ना, तो रिवर्स करते ही आपका गाना की आवाज़ तो कम हो जाएगी रिवर्स करते टाइम, और जब रिवर्स गियर हटा दोगे तो ये बढ़ जाएगी। ये कुछ इस तरीके से काम करता है।
तो भाई नीचे आता है, ये है यहाँ पे सिक्योरिटी का, यहाँ पे आप पिन विन सेट कर सकते हो इसके ऊपर। एंड अगर अपन नीचे जाइए वेलकम मैसेज का बेसिकली ये वेलकम मैसेज होना, जब भी मान लो आप गाड़ी में आके लगाते हो, चाबी ऑन करते हो तो आपको पता ही good morning good night and good evening वगैरह बोलती है, ठीक है? तो आप वो यहाँ से भी सिलेक्ट कर सकते हो। अभी जैसे मैंने गुड मॉर्निंग गुड आफ्टरनून का सेट कर रखा है एंड इफ़ मान लो मैं इसको इस पर सेट करता हूँ तो ये मेरा नाम मैंने यहाँ पे अपना नाम लगा रखा है तो इसके इस अनुसार भी बोलेगी।
Good afternoon, Vicky.
ठीक है? अगर आप सिर्फ वेलकम का करते हो तो हर बार वेलकम बोलेगी, यहाँ वेलकम, या आप अपना पर्सनल मैसेज भी यहाँ पे टाइप कर सकते हो कुछ भी, तो ये उस चीज़ के लिए है भाई, ठीक है?
Welcome. Good afternoon.
ये उस चीज़ के लिए है। यहाँ से भाई आप अपनी होम स्क्रीन एडिट कर सकते हो। एडिट में ज़्यादा कुछ नहीं, बस आप इनको इधर उधर इस तरीके से सेट कर सकते हो, आपको कौन सी चीज़ कहाँ पे चाहिए, और ज़्यादा कुछ आप कर नहीं सकते इसके अंदर। यहाँ से भाई अपन को सॉफ्टवेयर अपनी स्क्रीन में या कौन सा सॉफ्टवेयर है बेसिकली कौन सा वर्जन है वो दिखता है यहाँ पे। और सॉफ्टवेयर अपडेट में अपन को बेसिकली ये कंपनी वाले यूज़ करते हैं, अपने कुछ काम का फीचर है नहीं बेसिकली। यहाँ से आप डिस्प्ले को रीसेट मार सकते हो, मेरे को नहीं करना रीसेट। तो भाई अभी अपन आ जाते हैं इस वाली, यहाँ पे इस वाले म्यूजिक वाली सेटिंग में। यहाँ से आप तो भाई यहाँ से आप अपना खुद का बेस ट्रबल खुद का सेट कर सकते हो, मतलब बेसिकली खुद की एक म्यूजिक प्रोफाइल बना सकते हो। जैसे मैं बेस फुल कर सकता हूँ ऐसे ऐसे। और, और भाई ये बैलेंस फेडर है, इसके अंदर आप देख सकते हो, जैसे कि मतलब अगर आपको मान लो ज़्यादा अपने ड्राइवर साइड वाले स्पीकर से आवाज़ चाहिए तो इसको आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, पीछे वाले में चाहिए तो इसको यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो, ठीक है भाई। और अगर आपको मान लो सिर्फ रियर कम में चाहिए तो यहाँ पे डायरेक्ट रियर दबा सकते हो। फिर अगर आपको सिर्फ ड्राइवर के लिए चाहिए तो ड्राइवर पे दबा सकते हो, ये खुद भी सेट कर लेगा, ठीक है भाई। और अगर आपको डिफ़ॉल्ट चाहिए तो यहाँ से भाई रीसेट कर दो, सिंपल सा हो जाता है। ये इक्वलाइजर है भाई, यहाँ से अपन सेलेक्ट कर सकते हैं। बेसिकली ये खुद की प्रोफाइल से कंपनी द्वारा दी हुई कि अब म्यूजिक प्रोफाइल कितने में कितना बेस रहेगा। भाई मैं फ्लैट पे रखता हूँ, ये डिफ़ॉल्ट भी फ्लैट पे आया था, इस पर बेटर साउंड क्वालिटी मेरे को लगती है। मतलब ज़्यादा कुछ कुछ गानों में ना बेसिकली अगर देखो आपको बेस ज़्यादा चाहिए ना तो आप देखो रॉक पे रखो, आपको तगड़ा बेस मिलता है इससे, ठीक है। लेकिन पता इससे दिक्कत क्या बनती है, इससे ये दिक्कत बनती है कुछ कुछ गानों में जिनमें ऑलरेडी ज़्यादा बेस रहता है ना, उनमें फिर ये स्पीकर्स थोड़े जवाब से देने लगते हैं। मतलब जवाब इन द सेंस कि मतलब इतना मज़ा नहीं आता उनमें, ऐसे खोखले टाइप से बजने लगते हैं। इसलिए फ्लैट पर रखते हैं, बेस भी अच्छा आता है और ऐसे फिर नीड नहीं लगती भाई स्पीकर अपग्रेड करने के लिए। मैंने आपको म्यूजिक तो सुनाया ही है इसका, तो अगर आप रखो तो इन दो पे रखो, बाकी तो मेरे को कुछ अच्छे लगे नहीं बेसिकली, तो आप इन दो पे रख सकते हो बेसिकली। मैं ज़्यादातर फ्लैट प्रीफर करता हूँ और बाकी आप आपकी प्रेफरेंस है, आप उस हिसाब से सेट कर सकते हो। और भाई अगर अपन बात करें वॉल्यूम की, इसमें आप बता अपने हिसाब से सेट कर सकते हो। फ़ोन कॉल आए तो कितनी रिंग होनी चाहिए, फ़ोन रिंगटोन वगैरह, ये सारा अपन अपने आप अपने अनुसार सेट कर सकते हो बेसिकली। तो ये आपके अकॉर्डिंग सेट होना चाहिए। और भाई ये speed dependent volume control off है बेसिकली। इसके अंदर आप क्या कर सकते हो, इसके अंदर आपकी गाड़ी की जिस हिसाब से स्पीड बढ़ेगी उस हिसाब से वॉल्यूम वगैरह बढ़ाने लगती है म्यूजिक की, तो ये उस हिसाब से सेट कर सकते हो। सिस्टम बीप आप समझ ही गए होंगे, सीट बेल्ट रिमाइंडर या कुछ भी आता है तो ये बीप वीप करता है, वही सब है।
तो भाई अभी अपन अगली सेटिंग पे आ जाते हैं। यहाँ से अगर देखें तो यहाँ पे पेयर डिवाइस की लिस्ट आ जाती है, यहाँ से अपन फ़ोन कॉल वो सब का है, ठीक है। ये वाईफाई है भाई, वाईफाई सेटिंग भी आप देख सकते हो इस हिसाब से, पासवर्ड वासवर्ड यहाँ से बेसिकली आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अभी भाई आ जाते हैं अपन वॉइस असिस्टेंट पे। बेसिकली यहाँ पे आपको क्या करना है, देखो जैसे ये ऑन है, ठीक है, यहाँ से तो अगर मैं बोलूँगा ना हाई SUZUKI,
What can I do for you?
देख लो भाई इस तरीके से आ जाता है। फिर आप इससे फ़ोन कॉल मीडिया इन सब की कंट्रोल कर सकते हो। बेसिकली ये तब काम नहीं करेगा अगर आपका एंड्रॉइड ऑटो कनेक्ट है। फिर अगर आप इससे कुछ बोलते हो एंड्रॉइड ऑटो कनेक्ट रहता है तो ये बोलते हैं एंड्रॉइड ऑटो इज़ कनेक्ट. तो भाई ये उस टाइम काम नहीं करता अगर एंड्रॉइड ऑटो कनेक्ट करता, बेसिकली ये बोल जाएगी। अगर आपका मान लो एंड्रॉइड ऑटो से आपने इस पर होम दबा के इस, इस डिस्प्ले पे हो ना, इस इंटरफेस पे, तब ये बोल जाएगा हाई SUZUKI बोलोगे तब। लेकिन उसमें दिक्कत क्या है, फिर अगर आप कुछ इसको कमांड दोगे ना तब ये बोलेगी एंड्रॉइड ऑटो इज़ कनेक्टेड और फिर ये बंद हो जाएगा बेसिकली। तो इस हिसाब से अगर आपको इसको प्रॉपर काम में लेना है तो आपको एंड्रॉइड ऑटो उस टाइम पे डिसेबल रखना होगा, बेसिकली डिस्कनेक्ट कर रखना होगा, ठीक है भाई। और तो ज़्यादा कुछ इस वाले में है नहीं, सिर्फ ये वॉइस असिस्टेंट वाला था जो मैंने आपको समझा दिया। और यहाँ पे आप अपना नाम भी लिख सकते हो, फिर उस टाइम पे आपका नाम, नाम भी बोलेगी बेसिकली, ठीक है भाई। अभी आ जाते हैं अपन अलर्ट्स में, ठीक है। अलर्ट्स नोटिफिकेशन ये मैं समझा चुका हूँ, ये नोटिफिकेशन वगैरह ये आप यहाँ से ऑन कर सकते हो, ये मैं पहले आपको समझा चुका हूँ, ये आप यहाँ जाके भी कर सकते हो एंड आप सिंपली यहाँ से भी इसको कर सकते हो। और भाई फिर ऊपर जाएँ तो अपन यहाँ से आपको दिख जाएगा सिस्टम बीप, यहाँ पे आप ट्वेंटी फोर आवर वाला फॉर्मेट भी सिलेक्ट कर सकते हो। बेसिकली जैसे अभी यहाँ पे ए एम पी एम के हिसाब से टाइम दिखा रहा है, ठीक है। अगर मैं इसको ट्वेंटी फोर आवर पे कर दूंगा तो यहाँ पे देखो तेरह बज के बावन मिनट, मतलब ट्वेंटी फोर आवर के फॉर्मेट के हिसाब से आपको टाइम वगैरह दिखाएगा। और तो भाई बेसिकली ये पूरा वही है जो सेटिंग में आप जाके करोगे वो यहाँ से डायरेक्ट कर सकते हो। जैसे अगर माई इमेज पे जाते हो आप तो ये इमेजेस वगैरह आने लगेंगी, या एडिट होम स्क्रीन पे करते हो यहाँ से आप डायरेक्ट होम स्क्रीन एडिट कर सकते हो, या फिर कॉल एंड कॉन्टैक्ट वगैरह, या फिर अगर अपन बात करें पेयर डिवाइस, जो अगर आप उस हिसाब से सेटिंग में जाके करते हो ना वो आप यहाँ से भी डायरेक्ट कर सकते हो। बेसिकली ये मीडिया सेटिंग में जाओगे तो आप वही सेटिंग आपकी खुल जाएगी, ऐसे अलग कुछ सेटिंग इसमें है नहीं। तो भाई आई होप आपको मैंने एक एक्सप्लेन करा होगा डिटेल में अच्छे से और आपको समझ आया होगा कि मैं ने जो जो फीचर आपको इस वीडियो में समझाएं। तो चलो भाई आई होप आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much.